अपनी स्पीड और अपनी घातक स्विंग से कभी बैट्समेन के छक्के छुडाने वाले पूर्व क्रिकेटर मुनाफ पटेल बड़ी मुश्किल में फस गए हैं। जी हां दिल्ली की एक अदालत ने मुनाफ पटेल को चेक बाउंस मामले में समन भिजा है। मजिस्ट्रेट इस निगधा सरवारिया ने दिल्ली के निवासी सुनील कुमार अगरवाल की शिकायत पर ये आदेश दिया है। इस शिकायत में पटेल और एक फर्म समेट साथ अन्य आरोपियों को एक नवंबर या इससे पहले उपस्तित होने की बात कही गई है। अगरवाल ने निवास प्रमोटर्स प्राइवेट लिमिटेड और अन्य के खिलाफ शिकायत की कि पिछले महीने मुनाफ और अन्य द्वारा दिया गया साड़े 25 लाख रुपे का चेक बाउंस हो गया था। पटेल इसफर्म के निदेशकों में से एक हैं। सुनिल अगरवाल ने दावा किया कि मुनाफ पटेल को कानूनी नोटिस भेजा गया था लेकिन वे भुकतान करने में विफल रहे। साथ ही अगरवाल ने बताया कि सभी के खिलाफ उनके पास परियाप्त सबूत हैं। क्रिकेटर और अन्य लोगों को बलाते हुए अदालत ने कहा कि इस आपराधिक मामले में संग्यान लेते हुए मुनाफ और अन्य लोगों के खिलाफ धारा 133 के तहत मुकदमा दायर किया गया है। स्पोर्ट सार की रिपोर्ट